और अगर आप देखोगे 447 मिलियन के इनको ऑर्डर्स मिले डॉलर टर्म्स के अंदर, ठीक है, न्यू बुकिंग्स 302 मिलियन डॉलर की है। तो जब डॉलर के अंदर जब इनको ऑर्डर्स अच्छे मिल रहे हैं तो फिर प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? देखो प्रॉब्लम आती है बेसिकली कि इनका एक और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि हाय एवरीवन, तो डिस्कस करेंगे Persistent Systems लिमिटेड को। Persistent Systems का रिजल्ट आया था Q4 का, और जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन सीधा 10% की गिरावट, लगभग 9.68% की गिरावट यहाँ पे दिखाई हमें दी। और अभी ये सपोर्ट ले रहा है 200 डे मूविंग एवरेज पे। पिछले चार दिन से स्टॉक डेली गिर रहा है और तैंतीस सौ का भाव है यहाँ पर। और इसने जो एक हाई बनाया 4400 के लेवल पे बनाया। काफी लोगों को लगता है स्टॉक काफी ल्यूक्रेटिव प्राइस के अंदर आ गया है। आप देख सकते हो अगर ऑल टाइम हाई टच करेगा 32% की यहाँ से रनअप दे सकता है, तो अच्छा रिटर्न बन जाएगा। और बहुत लोगों को ये भी डर है कि अगर स्टॉक यहाँ से कहीं टेन परसेंट और नीचे गया, फॉर एग्जाम्पल अगर अपने अगले सपोर्ट के पास गया तीन हज़ार पे, तो ग्यारह बारह परसेंट का नुकसान उनका और हो जाएगा। तो क्या स्टॉक को बेचना चाहिए, खरीदना चाहिए, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। मैं आपको कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। मेरी कोशिश रहेगी इस Conference Call के बेसिस पर कंपनी की प्रेजेंटेशन है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने नोट करे हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, फाइनेंशियल्स को डिस्कस करेंगे और आपको एक अच्छी क्लैरिटी देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर वीडियो जो होगा वो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए होगा, कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं होगी। बाय करना है, सेल करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस कर लें आप उसके पहले। तो वीडियो को शुरू करते हैं, सीधा Q4 के नंबर्स को डिस्कस करते हैं। Q4 का नंबर यहाँ पे आप देख सकते हो, वाई ओ वाई सेल्स अगर आप देखोगे तो मार्च के नंबर में 14% की आपको ग्रोथ नजर आती है। 14% की ग्रोथ करने वाली कंपनी का स्टॉक ऐसे नहीं गिरता। क्यों? क्योंकि देखो मार्केट ने क्या किया कि मार्च को मार्च से अगर आप कंपेयर करते हो, इसके अकॉर्डिंगली, स्क्रीनर के अकॉर्डिंग तो 14% आपको अच्छा दिख रहा है, बाईस सौ करोड़ के ऊपर पच्चीस सौ करोड़ का रेवेन्यू आ गया। लेकिन बाजार कैसे करके देखता है, मार्केट के अकॉर्डिंगली हमें टेक्नोलॉजी कंपनीज को वाई ओ वाई बेसिस पे नहीं, क्यू ओ क्यू बेसिस पे देखना चाहिए। मतलब कि इस दिसंबर को इस मार्च से कंपेयर करिए आप, 2498, 2591 कितना हो गया, लगभग तीन परसेंट के आसपास हो गया, ठीक है। तो ग्रोथ कितनी आई, तीन परसेंट की। और मार्केट ऐसे करके क्यों देखता है, क्योंकि देखो ये एक कॉन्ट्रैक्ट ड्रिवन कंपनीज होती है। फॉर एग्जांपल क्लाइंट से इनको एक कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, ऑर्डर बुक मिलती है, उस कॉन्ट्रैक्ट को ये लोग परपेचुअली काम करते हैं, तीन साल पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो मार्केट को उम्मीद है टेक्नोलॉजी कंपनी जो है ऑफकोर्स ये कोई कपड़े तो बनाती नहीं है कि हाँ भाई फैशन चला गया तो नुकसान हो जाएगा, या फिर कंबल नहीं बनाती, ब्लैंकेट्स हो गए, ठीक है, सर्दियां होंगी तो ब्लैंकेट बिकेगा, या फिर कोई गर्मियों वाला सीजन नहीं होता है, मतलब सीजनैलिटी नाम की चीज़ नहीं है, ये सिर्फ एक सेकुलर ग्रोथ की कंपनीज होती हैं। मार्केट इनको क्यू ओ क्यू बेसिस के ऊपर देखता है कि हाँ आपने पिछले कॉन्ट्रैक्ट कितने विन करे, आप कितने कॉन्ट्रैक्ट विन कर रहे हो, आगे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स आप लोग विन करोगे, ठीक है, क्योंकि टेक्नोलॉजी के अंदर कोई सीजनैलिटी नहीं होती, टेक्नोलॉजी बारह महीने चलने वाली चीज़ है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे सिर्फ तीन परसेंट की ग्रोथ है और ये जो थ्री परसेंट की ग्रोथ है मेरे अकॉर्डिंगली कोई भी अच्छी ग्रोथ नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मान लो इस चौबीस सौ करोड़ को अगर आप पिछले क्वार्टर में जो भी डॉलर का भाव था ना, अगर आप इस क्वार्टर के अंदर डॉलर का भाव देखोगे तो ये सिर्फ डॉलर टर्म्स की ग्रोथ है। बहुत सिंपल भाषा में अगर मैं समझाऊं कि फॉर एग्जाम्पल मान लो आपका कोई क्लाइंट है, आपको वहां से हज़ार डॉलर का ऑर्डर देता है, कितने, सिंपल थाउजेंड डॉलर्स। आप कुछ सामान भेजते हो उसको, वो हज़ार डॉलर आपको भेज देता है। मान लो दिसंबर में उसने हज़ार डॉलर आपको भेज दिए, अब जब तीन महीने बाद आप दोबारा से उसको ऑर्डर भेजोगे तो आपको हज़ार डॉलर भेज देगा, लेकिन दिसंबर के अंदर आपके हज़ार डॉलर की वैल्यू हो सकता है अस्सी हज़ार रही हो, मतलब एटी रुपीज़ का डॉलर रहा हो, और अभी डॉलर की वैल्यू कितनी है, एटी थ्री डॉलर्स।
रुपीस की हैगी। तो कितनी वैल्यू हो गई? 83,000। तो डॉलर टर्म्स के अंदर का मतलब ये है कि जो वैल्यू बढ़ रही है वो सिर्फ डॉलर की बढ़ रही है, क्योंकि ये कंपनियां डॉलर के अंदर कमाती हैं, इनके इंटरनेशनल क्लाइंट्स होते हैं, इनका रेवेन्यू वगैरह आप देखोगे ना प्रेजेंटेशन के अंदर, तो ये सिर्फ डॉलर के अंदर बात करते हैं। यहाँ पे नंबर देख रहे हो आप, अगर आप देखोगे थ्री हंड्रेड टेन डॉलर्स, ठीक है, मिलियन डॉलर ऐसे करके, तो ये सब कुछ डॉलर टर्म्स के अंदर लिखा हुआ हैगा एक चीज़, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें अच्छी हैं, मार्जिन 18% का हैगा, प्रॉफिट हेल्दी है 315 का हैगा, हाईएस्ट एवर रेवेन्यू है और हाईएस्ट एवर क्वार्टरली प्रॉफिट भी है। अगर आप एनुअल बेसिस पे देखोगे तो हाईएस्ट एवर रेवेन्यू यहाँ पर है, highest ever annual profit company ने यहाँ पे किया हुआ है। उसके बाद भी स्टॉक गिर जाता है। स्टॉक क्यों गिरता है, इसी Conference Call में चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो जब हमने रेवेन्यू डिस्कस कर लिया है, ठीक है, 3.4% की ग्रोथ है और वो 3.4% यहाँ मेंशन नहीं किया, लेकिन वो डॉलर टर्म्स की ग्रोथ है। अगर आप नीचे आकर के देखोगे तो इनके पास में कुछ नए ऑर्डर्स इनको मिले हैंगे, और अगर आप देखोगे 447 मिलियन के इनको ऑर्डर्स मिले डॉलर टर्म्स के अंदर, ठीक है, न्यू बुकिंग्स 302 मिलियन डॉलर की है। तो जब डॉलर के अंदर जब इनको ऑर्डर्स अच्छे मिल रहे हैं तो फिर प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? देखो प्रॉब्लम आती है बेसिकली कि इनका एक और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि बंद हो गया है। कैसे बंद हुआ है? Top one customer declined 3.2 million dollar Q O Q, मतलब जो इनको रेवेन्यू 3.2 मिलियन डॉलर का कर रहा था हर क्वार्टर के अंदर, अब वो 5 साल की डील कंप्लीट हो गई है, पार्शियली रैप डाउन हो जाएगा। पार्शियल रैप डाउन मतलब कि हो सकता है कि 80% रैप डाउन हो जाए, 20% चलता रहे, मतलब 3.2 मिलियन पूरा तो नहीं आएगा, हो सकता है हाफ अ मिलियन आए, सेवन हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स आए, कुछ इतना पैसा आए, बाकी का नहीं आएगा। तो मतलब लगभग लगभग 100 करोड़ के आसपास का जो नुकसान है यहाँ पे कंपनी क्लियरली बता रही है। नुकसान इन द सेंस कि वो डॉलर अब आगे, वो कॉन्ट्रैक्ट अब आगे कंटिन्यू नहीं होगा, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इनके बाकी कॉन्ट्रैक्ट विंस नहीं है, ठीक है। आगे इनके कॉन्ट्रैक्ट, इनको और भी कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हैंगे। उससे पहले इनकी टेक्नोलॉजी की बात करते हैं कि इनकी पकड़ क्या है मार्केट के अंदर। देखो इनके पास में जो है ये डिलीवर कर रहे हैं सॉल्यूशंस किस चीज़ के ऊपर, leveraging generative AI and AI at broad, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मार्केट में बहुत ज़्यादा बज़ है। हर कोई टेक्नोलॉजी कंपनी अपनी Conference Call के अंदर एआई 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 करती रहती है, हम एआई के ऊपर ये करते हैं, एआई के ऊपर वो करते हैं। लेकिन मुझे लगता है ये एक कंपनी है जो एआई के ऊपर थोड़ा ठीक ठाक अच्छा काम कर रही है। इनका एक प्रोडक्ट है सासवा के नाम से, जो कि डिजिटल इंजीनियरिंग पावर्ड एंटरप्राइज है। आप इसको पॉज करके पढ़ लेना, अगर आपको टेक्नोलॉजी समझ आती है आपको ईजिली समझ आ जाएगा कि ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट इन्होंने बनाया है, जो कि कॉस्ट सेविंग भी है। तो बेसिकली मेरा कोडिंग का बैकग्राउंड नहीं, लेकिन मुझे समझ में आता है किस तरीके से कोड लिखा जाता है, बाद में वो सोर्स कोड रिपॉजिटरी के अंदर सेव करते हैं, उसके बाद में चेंजेस वगैरह होते हैं, ठीक है। तो वो एक लेंदी प्रोसेस है बहुत उसके अंदर चेंजेस करने के लिए, बट इन्होंने ये प्रोडक्ट बनाया है जिससे काफ़ी बेनिफिट हो सकता है आगे जाकर के। एक और इनका प्रोडक्ट हैगा जिसके अंदर एक्सेलरेटिंग जनरेटिव एआई पे लोग काम कर रहे हैं। तो नेट नेट कंपनी का अच्छा होल्ड है टेक्नोलॉजी के ऊपर, उसी के बेसिस पे इनको 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, देखिए design generative AI based straight through processing based, ठीक है। कोई कंपनी है इंश्योरेंस की जो कि यूएस के अंदर है, उसने इनको जेन एआई के ऊपर काम दिया हैगा और 3 साल के लिए लोग काम करेंगे। पूरा डिटेल में अगर आपको समझना है आप यहाँ पढ़ लेना आराम से।
एक और इनको कॉन्ट्रैक्ट मिला हैगा जो कि लार्ज एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बेसिस पर है, ठीक है। एक डायग्नोस्टिक कॉर्पोरेशन है, उन्होंने इनको दिया हैगा। तो नेट नेट दो कॉन्ट्रैक्ट हो गए, इनको एक और कॉन्ट्रैक्ट यहाँ कहीं मिला है, ठीक है, जो कि एक हाईटेक टेक्नोलॉजी के ऊपर है, वो मैंने शायद हाईलाइट नहीं किया हुआ है, बट नेट नेट इनको तीन कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं, वो आप यहाँ के प्रेजेंटेशन भी अगर देखोगे तो आपको मिल जाएगा। तो ये है वो स्लाइड, यहाँ पे अगर आप की विन्स को पॉज करके पढ़ोगे तो आपको इनके की विन्स इनके दिख जाएंगे कि हाँ इनको बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स तीन सेक्टर के अंदर मिलेंगे, banking, health care and software के अंदर। अब नेट नेट देखो बात करते हैं कि आगे ग्रोथ क्या रहेगी। तीन कॉन्ट्रैक्ट इनको मिल गए, एक कॉन्ट्रैक्ट इनका पार्शियली बंद हो रहा है, कंपनी जनरेटिव एआई पे काम कर रही है, सासफा नाम का इनका टूल है, काफी सॉलिड हैगा, ठीक है, उस पर कंपनी काम कर रही है एआई वगैरह पे, और इनके बाकी के जो बीएफएसआई और बाकी जो इनके क्लाइंट हैंगे जो कि बैंकिंग, फाइनेंशियल, सॉफ्टवेयर और हेल्थ केयर के अंदर आते हैं, ये आगे ग्रोथ कैसे करेगी। देखो नेट नेट समझने वाली चीज़ ये है कि बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज अभी म्यूटेड है। म्यूटेड का मतलब ये है कि इंटरेस्ट रेट जो है बहुत ज़्यादा है, बैंकिंग फाइनेंशियल वाले वैसे ही कोई नया कैपेक्स नहीं कर रहे सॉफ्टवेयर के ऊपर। कैपेक्स का मतलब ये है क्योंकि देखो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, सॉफ्टवेयर को आप साल दर साल यूज करते हो इसलिए वो कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर आता है। और ऑफकोर्स सौ सौ करोड़, जैसे हमने देखा अभी सौ करोड़ रुपए पूरे साल के अंदर कंपनी यूएस के अंदर खर्च कर रही है, जिसका कॉन्ट्रैक्ट पांच साल के अंदर कंप्लीट हो गया। तो देखो दस दस बीस बीस पचास पचास करोड़ खर्च होते हैं, तब कोई टेक्नोलॉजी चेंज होती है, तब कोई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया जाता है। नेट नेट कहने का मतलब ये है कि जब रेट कट होगा तो बैंकिंग फाइनेंशियल वालों के पास में और प्रॉफिटेबिलिटी आएगी, तब कहीं जाकर के वो लोग नया कैपेक्स करने के बारे में सोचेंगे। दूसरी चीज़ हेल्थ केयर, लाइफ साइंस अगर आप देखोगे वहां पर भी इतनी ज़्यादा डिमांड अभी नहीं है, डिमांड म्यूटेड है according to the conference call. और प्लस हम लोग भी इंडस्ट्री का पार्ट है, हमें पता है, हम लोग ये सब आर्टिकल्स वगैरह पढ़ते रहते हैं, यूएस में क्या चल रहा है, इंडिया में क्या चल रहा है। तो डिमांड जो है हर तरीके से अभी चारों तरफ से थोड़ी सी म्यूटेड है, सेक्टर जो है थोड़े से स्टॉप हो रखे हैं आगे के नए एक्सपेंडिचर को लेकर के। तो इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी ग्रोथ नहीं करेगी, कंपनी के पास नए नए कॉन्ट्रैक्ट्स आ रहे हैं, कुछ पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स भी चल रहे हैं, बड़ा इनका रेवेन्यू हैगा। अगर आप इनकी गाइडेंस की बात करना चाहते हैं तो देखो इन्होंने 18% लास्ट क्वार्टर में किया था, मतलब लास्ट ईयर किया, 17% इस बार किया है। कंपनी का कहना है कि आने वाले तीन साल के अंदर 200 टू 300 बेसिस पॉइंट तक ये लोग अपने रेवेन्यू के अंदर जो मार्जिन है, ऑपरेटिंग मार्जिन, उसको इंप्रूव करेंगे, मतलब तीन परसेंट तक, मतलब बीस परसेंट तक लेकर के जाएंगे आने वाले दो से तीन सालों के अंदर। मार्जिन के पर्सपेक्टिव से जो रेवेन्यू है उस पर कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड गाइडेंस इन्होंने नहीं दी है, वो गाइडेंस इन्होंने नहीं दी है, मगर, मगर इनका कहना है कि ये लोग आगे ऑफकोर्स काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं, इनकी टेक्नोलॉजी काफ़ी सॉलिड है, इनका टैलेंट बहुत अच्छा है और डेफिनेटली इन्होंने जो ग्रोथ दिखाई है आप देख सकते हो बारह सौ करोड़ से कंपनी पिछले दस सालों के अंदर नौ हज़ार मतलब ऑलमोस्ट दस हज़ार करोड़ की हो गई है, ठीक है। नेट नेट नाइन टाइम्स ये कंपनी हो चुकी है। तो नाइन टाइम्स वाली कंपनी से आपको क्या उम्मीद करनी चाहिए, आपको यही करनी चाहिए। तो देखो एक आधा क्वार्टर जो है ऊपर नीचे हो जाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी बेकार है। डेफिनेटली जब आपकी साइज बढ़ता है कंपनी का तो ग्रोथ दिखाना इतना ईजी नहीं होता, लेकिन स्टिल इसकी मार्केट कैप बहुत बड़ी नहीं है, ये मिड कैप कंपनी है, फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ की इसकी मार्केट कैप है। अगर आप इसके पीयर्स को देखोगे तो टीसीएस जो है वो तेरह लाख पर है, इन्फोसिस पाँच लाख के ऊपर है, एचसीएल तीन लाख के लगभग चार लाख के आसपास है। तो ये लाखों वाली कंपनी है, ये भी हज़ारों में है, ठीक है, मार्केट कैप के हिसाब से। इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको कह रहा हूँ स्टॉक को खरीद लो, नहीं, मैं आपको कोई स्कीम नहीं बेच रहा हूँ करोड़पति बनने की, मैं सिर्फ आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अभी मार्केट के अंदर थोड़ा सा जो डिमांड है म्यूटेड साइड पर है, लेकिन ये कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है बहुत सॉलिड हैगा। अगर आपके पास में ये स्टॉक है तो आपको वरी करने की जरूरत नहीं है। आपने अगर कहीं नीचे के भाव में खरीदा हुआ है तो ऑफकोर्स आप अच्छे एक भाव में अभी अगर आपने ले रखा है आप प्रॉफिट में होगे। अगर आप ऊपर कहीं खरीद के बैठे हो, आप लॉस में हो, तो भी कोई आपको परेशानी वाली बात नहीं है। एक दो क्वार्टर की बात है, अगर रेट कट होगा तो डेफिनेटली इन कंपनीज को भी बेनिफिट होगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी भी चलेगा जब रेट कट होगा तो। क्योंकि जैसे मैंने आपको समझाया कि हर एक कंपनी जिसके पास में पैसा आता हैगा वो कहीं ना कहीं उसको अच्छे अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए यूज करेगा, और बिजनेसेस आगे जाकर के ग्रो होंगे किसके बेसिस पे? टेक्नोलॉजी के बेसिस पे। बिना टेक के कुछ नहीं चलने वाला आने वाले दिनों के अंदर। ऑफकोर्स अभी 2024 के अंदर आप देख रहे हो कितनी टेक्नोलॉजी का यूज हैगा, तो आगे क्या हाल होगा आप खुद समझदार हो। तो इसीलिए टेक्नोलॉजी कंपनीज थोड़ा सा अभी ट्रेमर्ड है, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है। इसका मतलब ये नहीं कि आगे जाकर के प्रॉब्लम और बढ़ेगी। मुझे लगता है आगे जाकर के ये सब शॉर्ट टर्म की चीज़ें हैं, यहाँ से स्टॉक को जो है गिराया गया हैगा। मुझे लगता है एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है खरीदने के पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइस से जरूर डिस्कस कर लेना कि आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। मेरे अकॉर्डिंगली स्टॉक आपको अच्छे भाव में मिल रहा है। इसका प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल अगर आप देखोगे तो काफी स्पाइक अप हो गया था, वापस से अपनी मीडियम की तरफ में ये जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हो सकता है फोर्टी पॉइंट्स तक कहीं आ जाए, ठीक है। चांसेस हो सकते हैं मार्केट में अगर सेंटीमेंट थोड़े से नेगेटिव होंगे, इसका जो मीडियम पी थर्टी सेवन का आएगा तो फोर्टी पॉइंट्स तक आ सकता है। थोड़ी सी गिरावट हो सकता है आपको थोड़ी सी और यहाँ तक कहीं देखने को मिल जाए थर्टी वन हंड्रेड या थ्री थाउजेंड के लेवल तक, ठीक है। मेरे को कोई गारंटी नहीं है इस चीज़ की आएगा कि नहीं आएगा। यहाँ पे अच्छा सपोर्ट इसने बना लिया है, लेकिन मार्केट थोड़ा सा वीक होगा तो स्टॉक गिर सकता हैगा। तो किसी को खरीदना है तो आप बिल्कुल इसको स्टैगर्ड वे में खरीदो, जो मैं हमेशा अपनी वीडियो के अंदर कहता हूँ। आप थोड़ा-थोड़ा खरीदो। किसी को अगर सौ यूनिट खरीदने हैं, दस यूनिट खरीदने हैं, तो पाँच यहाँ खरीद लो, दो नीचे खरीद लेना, तीन और नीचे खरीद लेना। वैसे करके आपका एवरेज अच्छा रहेगा। और Long-Term View के साथ में खरीदना, क्योंकि स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा लॉन्ग टर्म के अंदर बनता है, शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं बनता है, ठीक है। कुछ चीज़ें और दिखाता हूँ। बैलेंस शीट कंपनी की बहुत सॉलिड है, फोर्टी एट हंड्रेड करोड़ के इनके रिजर्व्स हैं, फोर फिफ्टी वन करोड़ की इनकी बोरिंग्स हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हो लॉन्ग टर्म बोरिंग सिर्फ दस करोड़ की है, लीज लाइबिलिटी टू फोर्टी फोर है जो इनके ऑफिसेज हैं, और शॉर्ट टर्म में वन नाइन्टी सेवन ही है। तो बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग है। बाकी cash in working capital thirty four crore का है, कुछ टेस्टिंग वगैरह कर रहे होंगे उसके बेसिस पे ये लोग, ठीक है, क्योंकि ऑफकोर्स जब प्रोडक्ट बनाते हो उसको टेस्ट वगैरह भी करते हो, तो थर्टी फोर करोड़ रुपीज खर्च करें में हो सकता है आगे जाके बहुत अच्छा रेवेन्यू से डेवलप हो जाए। प्रमोटर पोर्टफोलियो बहुत हेल्दी है, थर्टी वन परसेंट प्रमोटर के पास में हैगा, twenty four percent F I के पास है, ट्वेंटी फाइव परसेंट डी I के पास है, सत्रह परसेंट पब्लिक के पास है। उसके अंदर भी ये एक एच एन आई कैटेगरी के लोग हैं, उनके पास में कुछ स्टॉक हैंगे। तो नेट नेट पोर्टफोलियो बहुत हेल्दी है, पी एन एल हेल्दी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, highest ever revenue, highest ever margins. तो पी थोड़ा सा ज़्यादा हैगा, फोर्टी सेवन का हैगा, थोड़ा ज़्यादा इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखो स्टॉक काफ़ी चल गया, थोड़ा सा नीचे आ गया, आपको अच्छे करेक्शन के अंदर स्टॉक अब मिल रहा है, थोड़ा सा और करेक्ट हो जाए तो ऑफकोर्स बहुत अच्छी बात है, आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको लेकर रख सकते हो। एटलीस्ट तीन साल पाँच साल का व्यू लेना, क्योंकि आप अगर इन्फोसिस, टी सी एस जैसी कंपनीज को देखो, लोग एग्जाम्पल देते हैं दस साल पहले किसी ने लिया होता, बीस साल तीस साल पहले लिया होता तो इतने करोड़ बन गए होते। सेम चीज़ यहाँ अप्लाई होती है। अगर अपने Persistent Systems आज लोगे तो दस साल बाद हो सकता है कि ये स्टॉक अच्छे रिटर्न्स आपको बना करके दे दे। और कोई सोचे मैं छः महीने एक साल में कोई चमत्कार हो जाएगा, नहीं, चमत्कार नहीं होगा, मल्टी बैगर नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा मल्टी बैगर? क्योंकि इसकी एनुअल ग्रोथ आपके सामने है।
सत्रह परसेंट की आ रही है, छियालीस परसेंट की आ रही है, ठीक है, साल दर साल। अगर अगले क्वार्टर अगले साल में अगर तीस परसेंट से भी ग्रो करता है, मैं अनुमान लगा रहा हूँ, कोई गारंटी नहीं है, तो आपको तीस परसेंट ईपीएस के हिसाब से ही ग्रोथ मिलेगी। ये मत सोचना कि मल्टी बैगर बन जाएगा। मल्टी बैगर उसको कहते हैं जो हर साल डबल हो, ठीक है। हर साल डबल होने के लिए हर साल प्रॉफिट डबल होना जरूरी है, और हर साल प्रॉफिट डबल होने के लिए रेवेन्यू का डबल होना जरूरी है, और ऑपरेटिंग लेवरेज के साथ मार्जिन भी इंप्रूव होने जरूरी है। तो वो थोड़े चांसेस कम है, लेकिन एक अच्छी सेकुलर ग्रोथ आपको लॉन्ग टर्म के अंदर मिल सकती है इस स्टॉक के अंदर। कंपनी अच्छी है, आप Conference Call को पढ़ोगे आपको अच्छा लगेगा कि हाँ यार समझदार पढ़े लिखे लोग इसके अंदर काम करते हैं और बहुत इंटेलेक्चुअली स्मार्ट है, उनको पता है वो किस चीज़ पे काम कर रहे हैं, किस चीज़ को क्रैक डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं। उनको इंडस्ट्री अपनी पता है, उनको अपना पूरा का पूरा सेक्टर पता है कि किस तरीके से आगे मार्केट में इनको ग्रो करना है, किस तरीके से अपने क्लाइंट्स को वार्म रखना है और नए ऑर्डर्स उनसे लेने हैं। और इनकी जितनी भी ग्रोथ है अभी तक सारी की सारी ऑर्गेनिक है, इन्होंने कोई भी एक्विजिशन वगैरह नहीं किया है, सब कुछ जो कर रहे हैं खुद से ही करते आ रहे हैं ये लोग अभी तक, ठीक है। और अगर एक्विजिशन वगैरह करेंगे, उन्होंने बोला है तो हो सकता है इनकी ग्रोथ और ज़्यादा एक्सेलरेट हो जाए, क्योंकि इन पे पैसा बहुत है खर्चा करने के लिए, अड़तालीस सौ करोड़ है, तो एक्विजिशन कर सकते हैं लोग। तो नेट नेट देखो यही है पूरा एनालिसिस, ठीक है। बाकी सपोर्ट के लेवल जो है यहाँ चौंतीस सौ पर है, नीचे देखोगे तो लगभग तीन हज़ार के लेवल के पास में है। लॉन्ग टर्म का व्यू आप बना सकते हो, उसके अंदर अच्छी कंपनी है। किसी का कोई क्वेश्चन अगर और भी हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको जरूर आंसर कर दूंगा। कोई चीज़ मैंने मिस कर दी हो आप बता देना, मैं उसको आगे कवर कर दूंगा। आपको वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लिखें। कोई और आपको पॉइंट अगर लिखना तो वो जरूर लिखें। कोई सुझाव है मेरे लिए आप वो भी लिखें, मैं आगे इंप्रूव करूंगा उस चीज़ को। मेरे चैनल पर आपको और भी अच्छी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उनको देख सकते हो, आप उनसे काफ़ी कुछ सीख सकते हो एजुकेशन पर्पज़ के लिए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.